Welcome to catalyst number two, part two. So part two में वो कहते हैं, जैसा कि मैंने पार्ट वन में समझाया कि आज की दुनिया में हम लोगों की पहचान वो सभी कुछ बन गया है जो असल में हमारी पहचान नहीं है। आप कहाँ रहते हो, आपका नाम क्या है, आप कितने पढ़े हो, आप कितने बुद्धिमान हो, आप कितना कमाते हो, आपके पास कौन सी गाड़ी है, आपके घर कितना बड़ा है, आप किन लोगों में उठते बैठते हो, आप दुनिया भर की बातें। लेकिन अगर ये हमारा अस्तित्व और हमारी पहचान नहीं है तो फिर क्या है? हम एक दूसरे से जुदा हैं, लेकिन हम एक दूसरे से जुदा नहीं भी हैं, क्योंकि हैं तो हम सब एक ही। हम दिमाग से एक दूसरे से जुदा हैं, पर वरना तो हम सोल लेवल पर एक ही हैं। तो फिर इस बात की तलाश कैसे की जाए कि हम क्या हैं? ये सवाल बहुत बड़ा है, मतलब इसे गहराई से सोचने की ज़रूरत है। अगर कोई आपसे कहे कि खुद अपनी पहचान बताओ, लेकिन ये सब चीज़ें नहीं, तो आप भी खुद सोच में पड़ जाओगे। तो वो कहती है कि हम क्या हैं इसे ढूँढने के लिए, इसे पता करने के लिए हमें, हम हमेशा ऐसा कर सकते हैं कि हमारे आसपास जो कुछ भी हर समय पर उपलब्ध है, आ, जो ये माया जाल ने हमें दिया है, वो है कैटलिस्ट, वो है उत्प्रेरक। इस जिंदगी के खेल में उस समय पर आपके पास क्या उपलब्ध है, आपके सामने क्या है, वो खेल आपको खेलना है। आप कहीं पर भी ये खेल को खेल सकते हैं। और ये आप जानते हो कि ये जो माया जाल है जिंदगी का, ये सच्चाई नहीं है, ये माया जाल है। ये देखने में सॉलिड है, हाँ, इसका असर हमके, हमारे ऊपर, <laughs> हमके ऊपर, हमारे ऊपर बहुत गहरा होता है। <laughs> बचपन याद आ गया। आ, बहुत गहरा होता है। आ, जैसे बाबा रामदास इस माया जाल को, अब यहाँ पर उसने हिंदी में लिखा है ग्रिस्ट फॉर द मिल कहते थे, मतलब कि अब ग्रिस्ट फॉर द मिल मुझे नहीं पता, पर रा-, बाबा रामदास की एक किताब आई थी 1988 में, जिसका किताब का नाम है ग्रिस्ट फॉर द मिल। और इस चक्की में पिसने के लिए जो ग्रिस्ट, मेरे ख्याल से इसका मतलब।
चक्की में पिसना, मतलब ये जो जिंदगी की चक्की है इसके अंदर पिसना, वो पिसना तो पड़ता ही है, ये माया जाल है ही ये, और इसके अंदर हर कोई पिसता है और गेहूँ के साथ घुन भी पिसता है। तो वो कहती है कि कॉन्फेडरेशन जो है इसी चक्की को उत्प्रेरक कहती है, कैटलिस्ट कहती है। और जैसे जैसे हम अपने आने वाले उत्प्रेरकों का सामना करते हैं, उनसे आ, उनके साथ उस हिसाब से आ, अनुभव के हिसाब से, माहौल के हिसाब से व्यवहार करते हैं, वैसे वैसे हम खुद को ज़्यादा पहचान पहचानते हैं। वो भी पहचानते हैं कि हमें क्या सीखना है और वो भी पहचानते हैं कि हम हमारे अंदर कितनी ताकत है। कई बार ऐसा होता है कि बहुत बड़ी विपदा आ जाती है, बड़ी सी बड़ी विपदा आ जाती है, पर आप शांत रहते हो, आप कहते हो हाँ कोई नहीं, हो जाएगा, उसे हैंडल कर भी लेते हो और समय निकल भी जाता है। और आप कहते हो हाँ यार, मतलब कहाँ गया वो टाइम, कब आया कब गया पता भी नहीं चला, निकल गया बड़े आराम से। और कभी-कभी छोटी सी छोटी सी कोई मुश्किल आ जाए तो आप हड़बड़ा जाते हो, घबरा जाते हो, विचलित हो जाते हो। वो भी आप ही थे और ये भी आप ही हो। तो केमिस्ट्री में वो जो केमिस्ट्री साइंस होता है, विज्ञान, उसमें एक उत्प्रेरक एक वो वस्तु होता है जो एक केमिकल रिएक्शन को बहुत तेजी से बनाता है अलग-अलग माहौल में। मतलब आपने, मैं एग्जांपल दे रही हूँ, मुझे केमिस्ट्री बिल्कुल नहीं आती, ओके। आपने हाइड्रोक्लोरिक एसिड के अंदर N S, N O C, N A C L O two के अंदर हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाला, उसके अंदर, अम, आपने कुछ भी सोडियम फ्लोराइड डाल दिया और उसके अंदर जैसे ही आपने, मुझे नहीं आता है, मैं एवं ही बोल रही हूँ, ओके, तो मैं गलत भी हो सकती हूँ, पर मैं सिर्फ समझाने के लिए आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ कि आपने उसके अंदर एक बूंद आपने मर्क्यूरी डाला और उसमें आग लग गई। वो होता है ना, कई बार फिल्मों में और सीरियल में देखते हैं कि आपने एक दो केमिकल डाला, उसके अंदर तीसरा जैसे ही डाला, बूम, आग लग गई। तो उसमें आपको माचिस लगाने की जरूरत नहीं पड़ी, बस केमिकल डाला। तो वो केमिकल क्या था? उत्प्रेरक। वो उत्प्रेरक डालने से जो दूसरे केमिकल्स थे उनका स्वभाव जो था, जो उनका पैदाइशी स्वभाव है, तो उन्होंने व्यवहार क्या किया, जब उससे उससे मिलाया गया तो बॉम्ब फट गया या आग लग गई या पत्थर हो गया, अलग-अलग हो सकता है, या पानी बन गया, मीठा बन गया, कुछ भी हो सकता है, अलग-अलग। तो वो जो होता है वो कैटलिस्ट एजेंट बोला जाता है केमिस्ट्री में। और ऐसे एजेंट और ऐसे अनुभव हमारी जिंदगी में हर समय आते ही रहते हैं। आ जाओ, तू भी आ जा बेटे, तेरी कमी थी। बोलते हैं ना कि पहले ही इतनी मुश्किलें झेल रहे हैं, एक और आ यार, तू भी आ जा, बस तेरी कमी रह गई थी। हाँ बोलो, क्या अब क्या करें, इस मुश्किल को कैसे हैंडल करें? सो, वो है उत्प्रेरक जो आपके अंदर वो तिल्ली लगाता है। वो होता है ना, कुछ लोगों को बोलते हैं कांडी या माचिस, ये माचिस आ गया, माचिस, हर बात में आग लगाता रहता है सबकी, वो माचिस, उसको बोलते हैं कैटलिस्ट। <laughs> बहुत ही फनी एग्जाम्पल याद आया मुझे। तो आगे वो कहती है कि जो उत्प्रेरक होता है बहुत ही साधारण वस्तु हो सकती है जो हमें हमारे बारे में कुछ बताने की कोशिश कर रही है। और वो कहती है कि जब मैं ये इस बारे में आज लिखने के लिए बैठी तो मेरा जो भौतिक शारीरिक उत्प्रेरक था वो था कि धूप ही नहीं निकल रही थी, सूरज था ही नहीं, और वो स्टिल इन द मॉर्निंग, वो इतना नीचे था, इतना नीचे था सूरज कि मेरी आँखों में चमक रहा था। अच्छा था ही नहीं, स्टिल वाज वेरी लो पढ़ा मैंने, बट था, लेकिन वो इतना नीचे था, मतलब कि वो देर से उठी होगी तो उसने उम्मीद किया होगा कि सूरज अब तक तो सर पे आ गया होगा, तो वो सर पे आया नहीं, वो नीचे ही था, तो वो खिड़की से उसकी आँखों में पड़ रहा होगा। तो उसने क्या किया कि पर्दे लगा दिए ऊपर के हिस्से में उसके ऑफिस में, ताकि उसकी आँखों पर जोर ना पड़े। अब वो उसका शारीरिक उत्प्रेरक था। सूरज नीचे था, उसने पर्दे लगा दिए। उसका रिस्पॉन्स क्या था? पर्दे लगा देना। इसके अंदर भावना कोई भी शामिल नहीं थी, लेकिन हमारी जिंदगी में ऐसी बहुत सारी भावनाएँ होती हैं रोजमर्रा की जिंदगी में जो हमें भावनात्मक तौर पर बहुत परेशान कर सकती हैं, हिला सकती हैं, और ये कई बार रैंडम न्यूट्रल उत्प्रेरक होते हैं, मतलब कि जो हो जाते हैं, मतलब राह चलते हुए किसी ने, आप अच्छे खासे जा रहे हो, कोई लड़का आया बदतमीज सामने से, उसने कंधे पे कंधा मारा जोर से और सीटी मारते हुए आगे बढ़ गया। अब आपके पास क्या रास्ता है? या तो आप अपने कंधे को मलते हुए चुप करके आगे चले जाओ, नहीं तो मुड़ो पीछे जाके उसका कॉलर पकड़ के दे दान उसके मुंह के ऊपर, कान के नीचे मारो। मैं तो बहुतों को मार चुकी हूँ, बहुतों को। पहले नहीं करती थी, लेकिन फिर मैंने कहा ये तो रुक ही नहीं रहा, ये तो आए दिन कोई ना कोई, और उसका मेरे ऊपर बहुत गहरा असर पड़ रहा है कि किसी की हिम्मत हुई कि मुझे छुए, चाहे जैसे छुए, चाहे जहां छुए, मुझे छुए, मुझे तकलीफ दे और उसके मजे भी ले। क्यों भाई, क्यों? समझ क्या रखा है? छोटी सी है, दुबली पतली बच्ची सी, भोला सा चेहरा, तो तुम कुछ भी कर लोगे, अब्यूज करोगे। वो फिजिकल अब्यूज हो, मेंटल अब्यूज हो, इमोशनल अब्यूज हो, व्हाट्सएप के ऊपर अपना गंदा वीडियो बना के भेज देना, वो सेक्सुअल अब्यूज है। किसी ने मुझे छुआ तक नहीं, लेकिन वो भेज देना और अचानक मेरा परेशान होना, वो भी तो अब्यूज है। मैं एग्जाम्पल दे रही हूँ, रैंडम एग्जाम्पल दे रही हूँ। तो ऐसा बहुत लोगों के साथ होता है और लोग क्या करते हैं, डर के, सहम के चुप करके बैठ जाते हैं। पर ईश्वर ने ये उत्प्रेरक आपकी जिंदगी में इसलिए नहीं लगाया कि आप चुप करके बैठो, इसलिए लगाया है कि ऐसे बदसलूक बदतमीज लोगों को सबक सिखाई जाए। आपको अपनी जुबान खोलने की जरूरत है। किसी का चाचा आके उसको रेप करता है, किसी का मामा आके करता है, किसी का पड़ोसी आके करता है, और माँ कहती बेटे चुप कर जा, कुछ मत बोल। एक तो माँ बेवकूफ, मन तो करता है ऐसी माँ के दो जाके जड़ दूं, और ऊपर से बच्चा सहम सहम रहा है। क्यों क्यों डरना है? नहीं डरना, कभी नहीं डरना, चाहे तुम पांच साल के हो, दो साल के हो, पंद्रह साल के हो, पच्चीस साल के हो, लेकिन अपनी भावनाओं पर उसको हावी नहीं होने देना। गुस्सा आएगा, तकलीफ होगी, शांति से जाके पुलिस में रिपोर्ट दिखाओ, चाहो तो दो चार थप्पड़ मारो, डंडे से पिटाई करो, बिल्कुल करो, क्यों नहीं करो। उस इंसान ने अगर आपको किसी भी तरीके से अब्यूज किया है, जरूर करो, और उसके बाद भूल जाओ।
उसे माफ कर दो, उसके बाद माफ करना। पहले उसको सबक सिखाना जरूरी है। पुलिस में कंप्लेन करनी है, कंप्लेन करो, साइबर क्राइम में जाओ, मैं तो बहुत बार गई हूँ। उसके बाद उसे माफ करो, अपने इस अनुभव को भूल जाओ, पीछे रख दो और उससे सीखो कि इस बार उसको थप्पड़ मारने में मेरी दो मिनट की देरी हो गई थी, अगली बार जरा, अगली बार मुझे अपनी आंखें खुली रखनी है कि अगर कोई सामने से आ रहा है मुझे कंधे पे कंधा मारने के लिए, तो मैं पहले ही खिसक लूं, या मैं पहले ही अपने हाथ में मिर्ची का स्प्रे रखूं ताकि उसकी आंखों में स्प्रे कर दूं, या हाथ में छुरी या पिन रखूं ताकि उसकी कमर में घुसा दूं। ये सीखो कि मैंने कहाँ गलती की कि उसको मौका मिला मेरे साथ ऐसा करने का। अगली बार ये मौका नहीं दूंगी मैं किसी को, क्यों दूं? ये सीखना जरूरी है वहां से। अगर एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार बचपन से आपके साथ कुछ होता आया है और आप नहीं सीखे और होता जा रहा है, तो रचयिता आपको सिखाने की कोशिश कर रहा है। कभी तो जागोगे। वो भी देख रहा है कि इसके सब्र का इम्तिहान, कि ये कितना माफ करेगी, ये कितना चुप रहेगी। कभी तो जाग, कभी तो अपना मुंह खोल, कभी तो। और जब खोलोगे तब ये होना बंद होगा, ये गारंटी है। उसके बाद एक आध बार शायद हो, क्यों? क्योंकि आपने अपना जो सीखना था वो पूरी तरह से सीखा या नहीं, ये जांचने के लिए एग्जाम, वो टेस्ट होंगे, एग्जाम होगा। सीखा, अपने लिए आवाज उठाई, चाहे सामने कोई माइका ला लो, किसी से डरने की जरूरत नहीं है, किसी से नहीं, क्योंकि कोई तुम्हें रोटी नहीं खिलाता, ऊपर वाला खिलाता है और तुम्हारी अपनी कॉन्शियसनेस ऑफ अबंडेंस खिलाती है। किसी से डरने की जरूरत नहीं, चाहे आदमी है औरत। ऐसा नहीं है कि सिर्फ औरतों के साथ होता है। अगर ये सोच रहे हो तो बहुत गलत सोच रहे हो। बहुत सारे आदमियों के साथ भी ये हुआ है, बहुत सारे, मैं खुद कितनों को जानती हूँ, अब्यूज हुआ है, सेक्सुअल अब्यूज भी। इसलिए चाहे आदमी हो या औरत हो, नाइंसाफी और गलत के खिलाफ जो हमारी इस माया जाल में गलत और नाइंसाफी है, आवाज उठाना आपका कर्तव्य है अपने लिए। सबसे पहला कर्तव्य आपका अपनी तरफ है। उसके बाद इसका मतलब ये नहीं है कि आप सर्विस टू सेल्फ के रास्ते पे जा रहे हो, नहीं, 49% तो आपका अपना है ना, और उसको बैलेंस करना आपको जरूरी है ना।
बस बात खत्म। ये शरीर आपका है, अब ये मन आपका है, ये दिमाग आपका है, इसको अपने तरीके से जियो, फ्री विल है आपकी। किसी को इस पर किसी भी तरीके से हावी होने देना अपने आप के साथ नाइंसाफी है। और जो इंसान खुद के साथ नाइंसाफी करता है वो किसी और के साथ इंसाफ के लिए क्या ही लड़ेगा। ठीक है, तो पंद्रह मिनट हुए हैं, मेरा अपॉइंटमेंट है। I will see you later. Thank you so much, good bye.